हेलो स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम हम पढ़ेंगे एग्जाम्पल नंबर टू, फिजिक्स के एग्जाम्पल्स है और यूनिट नंबर है 5। तो चलिए स्टार्ट करेंगे। ये एग्जाम्पल नंबर 2 है। A body is projected vertically up, एक बॉडी को ऊपर फेंका गया, मतलब आसमान की तरफ एक समझिए बॉल है तो इसको आसमान की तरफ वर्टिकली अपवर्ड जो है सो फेंका गया। तो फेंके जाने के बाद में क्या होता, कुछ देर के बाद वो बॉडी नीचे की तरफ आती है। What is the distance covered in its last second of upward motion? जो ये अपवर्ड जा रहा, ऊपर की तरफ जा रहा, तो इसके लास्ट सेकेंड में, आखिरी जो सेकेंड है उसके अंदर जो डिस्टेंस कवर्ड हो रहा वो कितना डिस्टेंस कवर्ड हो रहा वो मालूम करना है हमको, तो आखिरी सेकेंड में। तो चलिए स्टार्ट करेंगे हम। जो इसका सपोज ये फाइनल पॉइंट है, इसकी बॉडी जो है सो यहाँ से समझिए ये लास्ट सेकेंड में यहाँ से यहाँ तक पहुंची, तो फिर जब वो यहाँ से नीचे की तरफ आएंगी ये पॉइंट पर, ये इसका फर्स्ट सेकेंड रहेगा डाउनवर्ड मोशन का। तो जो रहेगा मतलब अपवर्ड मोशन का जो लास्ट सेकेंड रहेगा, अपवर्ड मोशन का लास्ट सेकेंड और डाउनवर्ड मोशन का फर्स्ट सेकेंड, ये दोनों भी इक्वल रहते। ओके, तो चलिए लिखेंगे हम the distance covered by the object, जो ऑब्जेक्ट कवर कर रहा, distance covered by the object, the distance covered by the object in its last second, उसके आखिरी के सेकेंड में, इन इट्स लास्ट सेकेंड जो डिस्टेंस है कवर हो रहा आखिरी के सेकेंड में, ठीक है, किधर, अपवर्ड मोशन में, of its upward motion, upward M O T I O N motion is equal to, तो ये इक्वल रहेगा, किसके इक्वल रहेगा, is equal to the distance, जो ऊपर की तरफ जा रहा उतना और नीचे उतरने का जो डिस्टेंस है वो इक्वल रहेगा, is equal to the distance covered in the first second of its downward motion. तो वो जो नीचे आने का जो डिस्टेंस है, ये मतलब ऊपर जाने का और नीचे आने का डिस्टेंस दोनों भी इक्वल रहेंगे। ओके, तो अब एक एक बात यहाँ पर ये याद रखना है। सो व्हाट इज दिस, ये क्या हो रहा, एक बॉडी हम ऊपर की तरफ फेंक रहे हैं तो वो यहाँ पर इसका जो इनिशियल वेलोसिटी है, initial velocity means u, okay, तो इनिशियल वेलोसिटी है, उसी तरीके से टाइम है, उसी तरीके से क्या है, जी है। Okay, g means acceleration due to gravity. कभी देखे होंगे मजदूर क्या करते हैं, मजदूरों को देखो बिल्डिंग के ऊपर ठह-, ठहरे हुए रहते लगा और नीचे एक मजदूर रहता, ईंट जो है सो उन्हें जोर से ऊपर की तरफ फेंकता, तो क्या होता, मार लगती उसको, नहीं लगती। अगर वही जो है सो रोड पे एक आदमी चल रहा उसको ईंट फेंक के मारो, मार लगती, तो उसको कहीं को आदमी ऊपर वाले को मारने लगती है और उन्हें इजीली वो ईंट को कैच कर ले सकता, because जब ईंट नीचे से ऊपर की तरफ फेंकते ना तो उसके अंदर जो स्पीड है वो हल्लू हल्लू कम होते होते जीरो हो जाती, तो कुछ भी असर नहीं रहता उसका, तो वो इजीली वो पकड़ के रख लेता समझो। ओके, तो इनिशियल वेलोसिटी जो है ऊपर एकदम जाने के बाद में वो हो जाती जीरो। ओके, और यहाँ पर जो टाइम दिए इसके लास्ट सेकेंड में, लास्ट सेकेंड मीन्स एक ही सेकेंड में, आखिरी का जो ऊपर का एक सेकेंड है उसके अंदर, और जी की वैल्यू हमको दे दी है वो है 10। तो यहाँ पर जो डिस्टेंस है वो हमको मालूम करना है, डिस्टेंस कवर्ड। तो चलिए इस्तेमाल करेंगे फॉर्मूला। फॉर्मूला है मैक्सिमम डिस्टेंस के लिए S is equals to U T plus half A T square. A यहाँ पर एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी है, इसीलिए हम ए नहीं लिखेंगे, जी लिखेंगे। S is equals to U T plus half G T square. Okay, so S, S is the maximum displacement, जो डिस्टेंस है, यू है 0 और T plus T means 1, 1 चाहे तो हम लिख सकते हैं यहाँ पर 1, हाफ जी कितना है, जी की वैल्यू 10 और टी है 1 का square. S is equals to 0 into T 0 plus half, यहाँ पर हम चाहे तो कैंसिल कर सकते हैं, टू वन ज़ा टू फाइव ज़ा, सो फाइव वन ज़ा फाइव, वन का square 1, so 0 plus five one ज़ा 5, 0 plus 5 is 5. So therefore the maximum distance covered by the object is 5 meter, क्योंकि मीटर में दिया इसीलिए हम मीटर लिखेंगे।
Example number three, two bodies fall freely from different heights. दो बॉडी जो है सो फ्री फ्रीली फॉल हो रहे हैं। फ्रीली फॉल मीन्स ऐसा ऊपर से सिर्फ छोड़ दे रहे हैं, ठीक है। अगर कोई ऑब्जेक्ट को हम फोर्स अप्लाई नहीं करते, जैसा कि नीचे से अगर हम आपको ऊपर की तरफ फेंकना है तो हम क्या करते हैं, ताकत अप्लाई करते, फोर्स अप्लाई करते। लेकिन अगर हम आपको ऊपर से किसी बिल्डिंग के ऊपर से ठहर के हम बॉल छोड़ दे रहे हैं तो उसके ऊपर फोर्स अप्लाई करें नहीं, कुछ भी फोर्स अप्लाई नहीं करें, तो उसको बोलते हैं फ्रीली फॉलिंग बॉडी। तो दो बॉडीज फॉल फ्रीली हो रहे हैं फ्रॉम डिफरेंट हाइट्स, अलग-अलग हाइट पे, जैसा कि यहाँ पर देख सकते हैं ये फर्स्ट बॉडी है, ये सेकेंड बॉडी है, and reach the ground simultaneously, तो एक के बाद एक ग्राउंड पे गिर जाएँगे वो। The time of descent, time of descent means नीचे उतरने का टाइम, नीचे तक पहुँचने का time for the first body is two seconds, पहली बॉडी को नीचे पहुँचने दो सेकेंड लग रहे हैं, and for the second body the time is one second, और जो दूसरी बॉडी को जमीन पे पहुँचने कितना टाइम लग रहा, one second. At what height was the first body situated, तो क्या, किस हाइट पर फर्स्ट बॉडी है, when the other began to fall, तो जब दूसरी वाली फॉल होना शुरू हुएँगी, मतलब ये फर्स्ट बॉडी क्या हाइट पर रहेंगी अगर सेकंड बॉडी जमीन पर पहुँच जाएँगी तो। तो चलिए स्टार्ट करेंगे हम सॉल्यूशन। जो सेकंड बॉडी है उसको एक सेकंड लग रहा जमीन पर पहुँचने, तो इसीलिए हम यहाँ पर लिखेंगे the second body takes one second to reach ground, तो जमीन पर पहुँचने के लिए इसको एक सेकेंड लग रहा, ठीक है। तो अब हमाको फर्स्ट बॉडी का, फर्स्ट बॉडी को कितना टाइम लग रहा, दो सेकेंड, तो वो दो सेकेंड में भी हमाको मालूम करना है टाइम कितना लग रहा। तो पहले हम फर्स्ट सेकेंड का भी मालूम करेंगे और सेकेंड सेकेंड का भी मालूम करेंगे। तो चलिए लिखेंगे हम, सो we need, क्या मालूम करना है हमको, we need to find, we need to find the distance, the distance travelled by the first body, first body से कितना डिस्टेंस ट्रैवल हो रहा वो मालूम करना है, by the first body in its first second and in 2 seconds. तो फर्स्ट सेकेंड में ये बॉडी कहाँ तक पहुँचने वाली है और सेकेंड सेकेंड में कहाँ तक पहुँचने वाली है वो डिस्टेंस हम फाइंड आउट करेंगे। तो इसके लिए हम लिखेंगे, पहले तो हम सेकेंड टू, टू सेकेंड्स के अंदर कहाँ तक पहुंचेगी बॉडी वो हम मालूम करेंगे। So the distance covered by first body in 2 seconds, तो 2 सेकेंड्स में क-, कहाँ तक पहुँच रही वो बॉडी मालूम करेंगे हम। जैसा कि मैं पिछले प्रॉब्लम में बोला था कि ये फ्रीली फॉलिंग बॉडी है, मतलब हम कुछ भी फोर्स अप्लाई नहीं कर रहे हैं। तो अगर हम कुछ भी फोर्स अप्लाई नहीं करें तो इनिशियल वेलोसिटी कितनी होती है, 0, ओके। और, अ, डिस्टेंस तो मालूम है हमको, एच एस जो है वो एच वन है यहाँ पर। फिर इसके बाद में एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी कितनी है उसको हम 10 ले रहे हैं, 10 मीटर पर सेकेंड, ओके। तो फॉर्मूला लिखेंगे हम s is equals to half, uh, s is equals to ut plus, s is equals to ut plus half a t square. So s क्या है, डिस्टेंस। सो डिस्टेंस कितना है, एच वन, ठीक है। फर्स्ट बॉडी का जो डिस्टेंस जो ट्रैवल करने वाली है, जो डिस्टेंस है इसका, जो लेंथ है इसकी, हाइट है, वो है 20 मीटर। एच वन यू, यू है 0 into T plus half G कितना है वो है 10, सॉरी ये जो है वो जी है, और टी जो है टाइम कितना लगा इसको, 2 seconds, t is equals to 2 seconds. So H one is equals to 0 into T 0, और यहाँ पर इसको मैं कैंसिल कर दूँगा, टू वन जा it is 2 square, so that's why it will be 4। मैं इसको फिर से एक बार लिख लूंगा, 0 इंटू टाइम 2 सेकेंड्स है प्लस हाफ जी जो है वो 10 है, और ये है 2 का स्क्वायर, 2 का स्क्वायर यानी 4, टू वन जा टू टू जा, 0 इंटू टू जीरो और टू टेन जा twenty, twenty metre. So first body का, फर्स्ट ऑब्जेक्ट का जो डिस्टेंस ट्रैवल हो रहा वो कितना है, 20 मीटर 2 सेकेंड्स में। नेक्स्ट अब हम मालूम करेंगे 1 सेकेंड के लिए। So the distance covered in 1 second. H2 is equals to, तो H2 कैसा मालूम करेंगे हम, क्योंकि ये 1 सेकेंड है तो फॉर्मूला क्या है बोले तो UT तो ये 0 है टोटली, तो I will use only half. G कितना है, G है 10 और ये कितना है 1, जो टाइम है वो 1 सेकेंड है। तो यहाँ पर हम लिखेंगे टू वन ज़ा टू फाइव ज़ा फाइव वन ज़ा 5 मीटर। सो एच टू आया हमको 5 मीटर, ठीक है। तो दो भी डिस्टेंस मिल गया हमको, फर्स्ट बॉडी का 2 सेकेंड्स में 20 मीटर और वो इच बॉडी का सेकेंड सेकेंड में, सॉरी मतलब एक ही सेकेंड में 5 मीटर। ओके, तो अब हमको ये मालूम करना है कि जो हाइट है फर्स्ट बॉडी की क्या रहेंगी जब सेकेंड बॉडी फॉल होना शुरू करेंगी। तो the height of the first body when the other, जब दूसरी बॉडी बिगिन शुरू करेंगी टू फॉल गिरना, जब दूसरी बॉडी गिरना शुरू करेंगी तो उसकी हाइट कितनी रहेंगी फर्स्ट बॉडी की। तो उसके लिए हम, हमें करना क्या है, 20 में से 5 निकाल देना है, तो मिलेगा क्या हमको, the height is 15 metre. तो 15 मीटर पर रहेंगी फर्स्ट बॉडी जब सेकेंड बॉडी गिरना शुरू होंगी तो। Example number 4, a stone is thrown vertically up from the tower of height 25 meter. एक टावर है, टावर यानी बिल्डिंग समझिए आप यहाँ पर, तो वो टावर के ऊपर से एक स्टोन को फेंका गया, थ्रोन वर्टिकली अप बोले तो स्ट्रेट आसमान की तरफ फेंका गया, ऑफ हाइट 25 मीटर। तो यहाँ पर जो है वो बिल्डिंग की हाइट दे दी हम आपको, वो कितनी है 25 metre. Next, with a speed of 20 metre per second, तो जो स्टोन की स्पीड है वो कितनी है, 20 मीटर पर सेकेंड है। What time does it take to reach the ground, तो टाइम कितना लगेगा इसको जमीन पर पहुँचने के लिए, ग्राउंड पर पहुँचने के लिए ये स्टोन को। तो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी की वैल्यू हमें लेना है 10 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। ओके, तो चलिए स्टार्ट करेंगे सोल्यूशन। तो सोल्यूशन में सबसे पहले हमको यहाँ पर ये याद रखना है कि जो पॉइंट से हम स्टोन फेंक रहे हैं आसमान की तरफ, ये पॉइंट को बोलते हैं पॉइंट ऑफ प्रोजेक्शन। तो ये पॉइंट हमारे लिए रेफरेंस पॉइंट है, ओके। तो ये पॉइंट से अगर स्टोन को ऊपर फेंका जा रहा है तो हम लेंगे प्लस, और जब ये नीचे की तरफ आएंगे, जो स्टोन है वो नीचे की तरफ आएगा तो उसको हम लेंगे माइनस। तो इसके लिए सबसे पहले हम यहाँ पर लिखेंगे, फिर ये जो साइन कन्वेंशन के हिसाब से हमें मिलेंगे values, then u is equals to, u क्या है, initial velocity, velocity is nothing but speed. तो यहाँ पर जो स्पीड दी है वो क्या है, u, कितना है वो, 20 मीटर पर सेकेंड। ओके, नेक्स्ट इसके बाद में क्या है, हाइट ऑफ द बिल्डिंग। तो हाइट ऑफ द बिल्डिंग जो है s है, जिसको हम h भी बोलेंगे, ठीक है। वो कैसा है, क्योंकि ये नीचे की तरफ है, मतलब स्टोन नीचे की तरफ ट्रैवल करेगा, तो इसीलिए इसको भी हम माइनस लेंगे, माइनस ट्वेंटी फाइव मीटर। फिर उसके बाद में क्या है, acceleration due to gravity. So acceleration due to gravity, a, a is nothing but the acceleration due to gravity g. तो इसकी वैल्यू कितनी है, 10। लेकिन साइन कन्वेंशन के हिसाब से, क्योंकि जो भी नीचे जाएगा उसके लिए हम क्या ले रहे हैं यहाँ पर, माइनस। एक्चुअल में होता क्या मालूम है, फिजिक्स के अंदर जो भी ऑब्जेक्ट नीचे की तरफ जाता है उसको हम प्लस लेते हैं, क्योंकि due to gravitational force, gravitational force हमेशा के लिए नीचे की तरफ रहता। तो इसे, इसे लिखेंगे हम g is equals to minus ten meter per second square. Next equation of motion से हम ये लिखेंगे, जो फॉर्मूला है from the equations of motion s is equals to ut plus half at square. So s क्या है यहाँ पर, h है, u क्या है, इनिशियल वेलोसिटी है, जो कि हम लिख सकते हैं 20 t, t is nothing but the time, ये मालूम करना है तो इसीलिए हम इसको t रखेंगे। Half, what is a, a is nothing but the acceleration due to gravity, तो acceleration due to gravity means g। T क्या है, t तो फाइंड आउट करना है, इसीलिए उसको वैसे रख देंगे। हाइट है हमारे पास माइनस ट्वेंटी फाइव, तो मैं यहां पर लिख दूंगा minus twenty five is equals to twenty into t, twenty t plus half g is minus ten t square, ठीक है। टू वन जा टू फाइव जा, minus twenty five is equals to twenty t minus five t square.
अब मैं इस इन लोगों के पास से 5 कॉमन निकाल लेता हूँ। अगर मैं 5 कॉमन निकाला, 5 5 ज़ा 25, 5 यहाँ से अगर मैं कॉमन निकाला, 5 4 ज़ा 20, 5 1 ज़ा 5, 5 टी स्क्वायर ज़ा 5 T square. Okay, 5 5 cancel, minus 5 is equals to four T minus T square. यहां तक समझ में आ गया। अब इसके बाद में क्या करेंगे, इन दोनों को उस तरफ भेजेंगे ताकि ये टी स्क्वायर हमें प्लस मिल सके। So T square minus four T, यहां से वहां पर जाने के बाद में minus four T minus 5, ये ऑलरेडी माइनस है, is equals to 0। अब हम इसके फैक्टर्स निकालेंगे, तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, हमें फर्स्ट और लास्ट नंबरों को मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। Minus five into T square minus five T square, और बीच का क्या है, माइनस फोर टी। अब ऐसे दो नंबर सोचना है हमको कि जिसको मल्टीप्लाई करे तो ऊपर का आना, ऐड या सब्ट्रैक्ट करे तो नीचे का आना। तो क्या है वो नंबर्स, 5 है और 1 है। 5 वन जा 5, 5 माइनस 1 4। तो यहाँ पर माइनस है साइन, तो इसीलिए बड़े नंबर को हम माइनस दे देंगे। ये हो गया टी और ये भी हो गया टी, ये प्लस में है। इन दोनों को अब हम माइनस फोर टी की जगह पे रखेंगे। So t square minus five t plus one t minus five is equal to zero. T common निकालेंगे यहां से, टी कॉमन हो गया, t minus five plus one t minus five is equal to zero. T minus five, t minus five common, t minus five और क्या बच गया यहाँ पर, t plus one is equal to zero. इसको एक बार इक्वल टू 0 ले लेंगे, इसको एक बार equal to 0। So t minus 5 is equal to 0 और t plus 1 is equal to 0। Minus 5 गया वो side, so t is equal to 5, t is equal to minus 1। Time कभी भी नेगेटिव नहीं रहता, टाइम 0 तो भी रहता, नहीं तो 1 तो भी रहता, 2 तो भी रहता, लेकिन कभी भी नेगेटिव नहीं रहता। तो इसके लिए हम क्या कर देंगे, इसको इग्नोर कर देंगे, इसको इग्नोर्ड। ओके, तो देयरफॉर the required time, जो टाइम लगेगा वो कितना है, टाइम ग्राउंड को पहुंचने तक का टाइम जो लग रहा वो कितना है, 5 seconds. Example number 5, find the time taken. तो क्या मालूम करना है, टाइम कितना लग रहा by the body projected vertically up. अगर कोई बॉडी को हम ऊपर की तरफ फेंक रहे हैं तो उसके लिए उसको कितना टाइम लग रहा with the speed of u, तो क्या स्पीड से फेंक रहे हैं उसको हम, कितनी तेजी से फेंक रहे हैं u, to return back to the ground, तो उसको वापस जमीन पर पहुंचने तक कितना टाइम लग रहा वो मालूम करना है हम आपको, मतलब जस्ट फॉर्मूला मालूम करना है। समझिए एक बॉल है तो इसको हम आसमान की तरफ फेंकें तो ये जीरो होके फिर क्या होता, नीचे की तरफ आता। ओके, तो पहले तो हम उसको ऊपर की तरफ फेंकेंगे, तो ऊपर की तरफ फेंकेंगे तो उसकी जो शुरुआत की जो ताकत लगाएंगे हम उसको क्या बोलेंगे, इनिशियल वेलोसिटी। ओके, तो एक पॉइंट पर पहुंचेंगे इन्हें जहां पर उसकी जो वेलोसिटी है वो जीरो हो जाएंगी, ये इसकी मैक्सिमम हाइट रहती, इसके आगे वो नहीं पहुंच सकता। So it is the maximum height point. तो यहां पर वेलोसिटी कितनी हो जाती, जीरो। फिर उसके बाद में जो बॉडी है वो किधर आ जाती, नीचे की तरफ आ जाती। ठीक है, कौन सी भी चीज तुम ऊपर फेंको फिर वो वापस जमीन पे आ जाती। तो कैसा आती वो, because of acceleration due to gravity. तो जो सॉल्यूशन के लिए हमारे पास इक्वेशन है, इक्वेशन ऑफ मोशन से जो फॉर्मूला है वो है, let us take equation of motion, S is equals to ut plus half a t square. Okay, तो ये पूरे मोशन के वास्ते मतलब जमीन से उठाए बॉल को और फिर वो जमीन पे पहुंचा, तो फिर उसके बीच में मतलब कितना डिस्टेंस है, कितनी हाइट है, कुछ भी नहीं रहती है, हाइट, हाइट जीरो रहती है उसकी, क्योंकि नहीं वो जमीन पे ही है। Okay, so for entire motion, सारे मोशन के लिए S is equals to zero. तो जो डिस्प्लेसमेंट है, जो हाइट है वो कितनी है, वो जीरो है। तो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, क्योंकि हम ऊपर की तरफ फेंके, मैं क्या बोला था, ऊपर की तरफ फेंके तो क्या होता, वो acceleration due to gravity negative होता। Okay, so acceleration due to gravity is minus. Next, जो इनिशियल वेलोसिटी है वो तो इनिशियल वेलोसिटी च रहेंगी। ओके, मतलब शुरुआत में जो ताकत लगा के फेंक रहे हैं वो यूज रहेगा, वो उसके अंदर कुछ भी फर्क नहीं होता। तो चलिए आप सब्सटीट्यूट कर दें, S zero, U U, T का टी प्लस हाफ जी कित-, ए कितना है, minus G T square, U T plus into minus minus half G T square. ये जो माइनस है हाफ जी टी स्क्वायर, इसको हम ये इस तरफ भेज देंगे तो ये क्या हो जाता, half G T square is equals to U T. Okay, अब हम क्या करेंगे, ये हाफ जी टी को इस तरफ भेजेंगे और ये टी को यहां पर ला लेंगे, तो ये हो जाता T square by T is equals to U by ये टू नीचे है, वन बाई टू, टू यहां से ऊपर गया तो क्या होता, टू यू, टू से यू को मल्टीप्लाई हो जाता और ये जी नीचे आ जाएगा, एक टी एक T cancel, so T is equals to two U by G. मतलब पूरा जो टाइम लगेगा एक बॉडी को ऊपर जाने से फिर नीचे पहुंचने तक का जो टाइम लगेगा वो फॉर्मूला है मालूम करने का time two U by G. Okay.